सूबेदार अवध आली जनाब नवाब शुजाउद्दौला बहादुर तशरीफ़ ला रहे हैं।
तशरीफ़ रखिए। अहले दरबार को हालात से आगाह किया जाए।
जी, बिहार से शहनशाह सल्तनत मुगलिया हुजूर शाह आलम सानी का पैगाम मौसूल हुआ है कि वो लखनऊ आकर न सिर्फ़ अपने शहनशाह होने का दोबारा ऐलान करना चाहते हैं, बल्कि वाली अवध हुजूर नवाब साहब को अपना वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं। उन्हें हुजूर के जवाब का इंतज़ार है।
मुबारक हो, मुबारक हो, ये पेशकश मंजूर की जाए।
नहीं नहीं। वक्त ने हमारे कई फैसले गलत साबित किए हैं। इसलिए इस बार हम अहले दरबार को इजाज़त देते हैं कि वो बेखौफ अपनी राय का इजहार करे।
हुजूर, पंजाब सिंध अब्दाली के पास है, मालवा मराठों के पास है और बिहार बंगाल को ईस्ट इंडिया कंपनी हड़प कर गई है। मुगल सल्तनत के नाम पर बस दिल्ली बची हुई है। इसलिए हुजूर, आपके सिवा और कौन उनकी मदद कर सकता है?
बेनी बहादुर जी, आप हमारे सिपा सालार हैं।
जी। जी।
आपकी क्या राय है?
हुजूर, फिदा अली सही फरमाते हैं। अगर मराठों के बाद किसी के पास फौजी ताकत है तो हमारे पास। हम ही उत्तरी हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ताकत है।
अगर शहनशाह शाह आलम सानी हुजूर की तरफ़ देखते हैं तो अक्लमंदी फरमाते हैं।
लेकिन पुणे के पेशवा अवध को नहीं, दिल्ली को मुगल सल्तनत मानते हैं।
वजह साफ़ है, मुगल सल्तनत की राजधानी दिल्ली है। उनके तख्त पर बैठने वालों को मुगल सल्तनत के सारे इख्तियारात हासिल है, बाकी सब सूबे हैं।
गजानंद नायक जी, आप हमारे दरबार में पेशवा जी के नए दूत हैं। अगर हम शहनशाह शाह आलम सानी को दिल्ली ले जाना चाहें तो पेशवा जी हमारी मदद करेंगे?
हुजूर, मराठा दरबार की नीति मुगल राज्य को मज़बूत बनाने की है। जब केंद्र कमज़ोर होता है तो उसके सूबे टूटकर आज़ाद होने लगते हैं और अपनी मदद के लिए बाहर वालों को बुलाने लगते हैं। जैसे रोहेलखंड के नवाब नजीब खान ने अब्दाली को बुलाया और बंगाल और बिहार के नवाबों ने ईस्ट इंडिया कंपनी वालों को।
हुजूर अगर दिल्ली के मुगल सल्तनत को मज़बूत बनाकर केंद्र को मज़बूत बनाते हैं तो मराठे आपका साथ ज़रूर देंगे।
लेकिन मराठों ने हुजूर को नहीं, इमादुल मुल्क को मुगल सल्तनत का वज़ीर बनाया है।
ये सब पुरानी बातें हैं। हुजूर ने हमारे पेशवा जी के बेटे, भाई और मराठा सरदारों के लाशों को लाखों में अब्दाली से खरीदकर उनका दाह संस्कार हिंदू रीति से करवा के अपनी दोस्ती का सबूत दिया है। हुजूर तो अब्दाली के दरबार में शरीक तक नहीं हुए।
हम शुक्रगुजार हैं कि गजानन नायक जी को हमारी दोस्ती पर एतबार है।
हुजूर, उत्तरी हिंदुस्तान में हमारे अलावा है ही कौन जिन पर मराठे एतबार कर सकें? और दक्कन में तो वो निज़ाम के आगे झुक ही चुके हैं।
लेकिन राक्षस भुवन की लड़ाई में उन्होंने निज़ाम को हरा दिया था और महाजी सिंधिया ने अभी राजपुताने से चौथ वसूल की है।
लेकिन महाजी तो सूबेदार हैं ही नहीं।
हुजूर, यही याद रखने की बात है, जो सूबेदार ना होते हुए भी चौथ वसूल कर सकता है, वो कल कितनी बड़ी ताकत बनेगा, इस पर नज़र रखिए।
अगर हम मुगल सल्तनत के वज़ीर बन जाएँ तो पेशवा जी हमारा साथ देंगे?
आपका कदम सही दिशा में है। अगर ईस्ट इंडिया कंपनी वालों का बिहार से आगे बढ़ना रुका तो आप पेशवा से मदद की उम्मीद कर सकते हैं।
गजानन नायक जी, आप हमारा पैगाम पेशवा जी को पहुंचाएँ और शहंशाह शाह आलम सानी को अपना पैगाम हम पहुंचवाएँगे। दरबार बर्खास्त।